हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपके यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, आज है 29 दिसंबर। आज की डेट में बड़ी खबर निकल के आ रही है। बिल्कुल दोस्तों, सुबह सुबह सबसे बड़ी खबर की इन्फॉर्मेशन हम आपको अपने यूट्यूब चैनल Job India पर देने वाले हैं। जी हाँ, NHM नर्स भर्ती 2024। दोस्तों, एनएचएम की तरफ से nursing, ANM, pharmacist, lab technician, इसके अलावा बहुत सारे पोजीशन पर 17,000 पदों पर 2024 में दोस्तों नई भर्ती आ रही है। ये सबसे बड़ी खबर यहाँ पे देखिए निकल के आ रही है। CHO भर्ती निरस्त होगी, एनएचएम में 17,000 पदों पर प्रस्ताव मांगे जाएंगे, भजन लाल शर्मा। ये बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। इसके अलावा दूसरी बड़ी अपडेट, भर्तियों की अब एक या पाँच वर्षीय योजना बनेगी, ये भी बड़ी खबर निकल के आ रही है। तो दोस्तों, राजस्थान एनएचएम में जो है 17,000 पदों पर nursing, ANM, pharmacist, lab technician की संविदा पर नई वैकेंसी आ रही है। और दोस्तों देखिए, राजस्थान एनएचएम से CHO ऑफिसर की जो है वैकेंसी निकाली गई थी, जिसका एग्जाम जो है 19 फरवरी 2023 को हुआ था। और यह दोस्तों 3531 पदों पर राजस्थान CHO की वैकेंसी निकाली गई थी, इसे दोस्तों निरस्त कर दी गई है। ये बड़ी खबर निकल के आ रही है। तो जो CHO भर्ती है यह निरस्त होगी। बाकी राजस्थान एनएचएम में जो है 17,000 पदों पर नई भर्ती के लिए प्रस्ताव यहाँ पे मांगे जाएंगे। यह राजस्थान के जो मुख्यमंत्री हैं इनसे अपडेट निकल के आ रही है। बाकी आज की डेट में दैनिक भास्कर की 4 से 5 बड़ी खबर राजस्थान के स्वास्थ्य विभाग में निकल के आ रही है, जिसकी सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो NHM नर्स भर्ती 2024, चलिए आपको लेके चलते हैं कटिंग पर, बात करेंगे वैकेंसी के अपडेट के बारे में और न्यूज के बारे में। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो मैंने पूरी कटिंग ले रखी है, जयपुर 29 दिसंबर 2023, दैनिक भास्कर। और यहाँ पे आप लोग देखिए, नकल माफिया पर नकेल, केस फास्ट ट्रायल से चलेंगे, पेपर लीक की मॉनिटरिंग सीएस डीजीपी को। और यहाँ पे आप लोग देखिए, आम आदमी कर सकेगा शिकायत, हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है nine five three zero four two nine two five eight. इस पर आप लोग कोई भी शिकायत जो है नकल से रिलेटेड कर सकते हैं। एक्शन भी शुरू, एसआईटी ने वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा में बैठे 5 डमी अभ्यर्थियों को गिरफ्तार किया है। बेरोजगार मेहनती युवाओं को न्याय दिलाना प्राथमिकता, मुख्यमंत्री राजस्थान से अपडेट निकल के आ रही है। इसके अलावा इसके जस्ट नीचे भी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। ये आप लोग यहाँ पे देखिए, CHO भर्ती निरस्त होगी, एनएचएम में 17,000 पदों पर प्रस्ताव मांगे जाएंगे, भजन लाल शर्मा। यहाँ पे दैनिक भास्कर ने 22 फरवरी दो हज़ार तेईस को उठाया था मामला। जयपुर राजस्थान में राजस्थान में 2022 में निकाली कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर CHO भर्ती के पेपर आउट होने को पहली बार सीएम के स्तर से माना गया है। सीएम भजनलाल शर्मा ने गुरुवार को चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की बैठक में CHO की पूर्व परीक्षा को निरस्त करने के आदेश दिए। 3531 पदों पर यह भर्ती परीक्षा 19 फरवरी 2023 को हुई थी। अभ्यर्थियों परीक्षा से पहले ही इस भर्ती का पेपर लीक होने का आरोप लगाया था। उन्होंने इसकी शिकायत एसओजी से की थी। सीएम ने 17,000 एनएचएम के संविदा पदों पर प्रस्ताव मांगने के भी निर्देश दिए हैं। निदेशक हेल्थ डॉक्टर रवि प्रकाश माथुर ने ये दिशा निर्देश जारी किया है। ये सबसे बड़ी खुशखबरी ये निकल के आ रही है कि जो यहाँ पे बोल रहे थे कि CHO की जो भर्ती है इसका पेपर आउट हुआ है, उनके लिए बड़ी खुशखबरी है। जो 3531 पदों पर राजस्थान CHO का एग्जाम हुआ था 19 फरवरी 2023 को, पेपर आउट होने की वजह से इस भर्ती को यहाँ पे निरस्त करने वाली है सरकार। ये बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। इसके अलावा भजन लाल शर्मा से अपडेट निकल के आ रही है जिसमें NHM Rajasthan NHM से दोस्तों संविदा पर जो है बहुत सारे पोजीशन पर नई भर्ती आ रही है। इसके लिए प्रस्ताव यहाँ पे मांगे गए हैं और 2024 में दोस्तों राजस्थान से जो है यानी कि राजस्थान के स्वास्थ्य विभाग में Rajasthan NHM से 2024 में 17,000 पदों पर पैरामेडिकल, लैब टेक्नीशियन, एनएम, फार्मासिस्ट और नर्सिंग की वैकेंसी यहाँ पे आने वाली है, जो कि संविदा पर वैकेंसी आएगी। इसके अलावा भर्तियों की अब एक या पाँच वर्षीय योजना बनेगी। ये भी राजस्थान से अपडेट निकल के आ रही है। राजस्थान में क्या अपडेट निकल के आ रही है कि भर्तियों की एक वर्षीय या फिर पाँच वर्षीय योजना बनाने के लिए भी खाका तैयार करने के लिए कहा गया है। बाकी अब इसमें क्या अपडेट है मैं आपको अलग से कर दूंगा। बाकी सबसे बड़ी अपडेट यही है कि CHO की भर्ती कैंसिल होने वाली है और Rajasthan NHM में जो है सत्रह हज़ार पदों पर प्रस्ताव मांगे गए हैं। 2024 में बहुत ही जल्द भर्ती आने वाली है। चलिए अब आगे की बड़ी खबर देखते हैं। वहीं दोस्तों आगे देखिए दूसरी बड़ी खबर निकल के आ रही है। आप लोग यहाँ पे देखिए R U H S medical dental व नर्सिंग के बाद अब फार्मेसी और फिजियोथेरेपी कॉलेज खुलेंगे। ये बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि diploma in pharmacy, bachelor in pharmacy और बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी तीनों में ही साठ साठ होंगी सीटों की संख्या। ये भी बड़ी अपडेट है, इसे आप लोग पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे क्या अपडेट है मैं आपको बता दूं, फार्मेसी व फिजियोथेरेपी कॉलेज खोला जा रहा है जिसकी हमने पूरी तैयारी कर ली है। डी फार्मा, बी फार्मा और बीपीटी में साठ साठ सीटों पर प्रवेश दिया जाना प्रस्तावित है। मौजूदा स्थिति में मेडिकल, डेंटल और नर्सिंग कॉलेज संचालित हैं। डॉक्टर सुधीर भंडारी, कुलपति आर यू एच एस। तो आर यू एच एस से ये बड़ी खबर निकल के आ रही है। आज ही की डेट में बड़ी अपडेट है, ऊपर देख सकते हो, जयपुर 29 दिसंबर 2023। चलिए आगे की बड़ी खबर देखते हैं।
आगे की दोस्तों तीसरी बड़ी खबर और लास्ट यहाँ पे बड़ी खबर निकल के आ रही है, कांस्टेबल भर्ती का मामला शारीरिक दक्षता परीक्षा में प्रार्थियों को शामिल करे हाईकोर्ट का आदेश। और इसके जस्ट तीसरी सबसे बड़ी खबर स्वास्थ्य विभाग में निकल के आ रही है, फार्मासिस्ट भर्ती 2018 के 18,000 अभ्यर्थियों को शुल्क लौटाएगी सरकार। ये सबसे बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है। फार्मासिस्ट भर्ती 2018 की जो भी यहाँ पे अभ्यर्थी थे, 18,000 अभ्यर्थी जिन्होंने फॉर्म भरा था, उनके जो एप्लीकेशन फीस है ये दोस्तों सरकार यहाँ पे लौटाएगी। 2020 में रद्द हुई थी भर्ती, तब से मांग की जा रही थी, छः साल से बोर्ड के पास है अभ्यर्थियों की छप्पन लाख, तो 56 लाख रुपीस जो है अभ्यर्थियों के पड़े हैं बोर्ड के पास। लेकिन अब जो 18,000 अभ्यर्थी हैं उनकी जो परीक्षा शुल्क है या जो एप्लीकेशन फ़ीस है, आवेदन शुल्क है, यह सरकार जो है रिफंड करने वाली है। अगर आपने फार्मासिस्ट भर्ती 2018 का फॉर्म भरा था तो जो आपने फ़ीस पे किया है, जो आपकी फ़ीस है, रिफंड यहाँ पे होने वाली है। ये सबसे बड़ी अपडेट है। बाकी बोर्ड को अभ्यर्थियों के आवेदन शुल्क के रूप में करीब छप्पन लाख रुपए प्राप्त हुए थे। वर्ष 2018 से यह रकम बोर्ड के पास जमा है। बोर्ड ने परीक्षा के आयोजन की तैयारी कर ली थी, लेकिन 13 नवंबर 2020 को इसको अचानक निरस्त कर दिया गया था। आवेदन शुल्क के रूप में प्राप्त हुई रकम पाँच सालों से बोर्ड के पास जमा है। अगर इसका ब्याज जोड़ा जाए तो अब तक करीब 15 लाख रुपए तो ब्याज का हो गया, लेकिन अभ्यर्थियों को केवल जमा कराया शुल्क ही यहाँ पे लौटाया जाएगा, यानी कि आपको ब्याज सहित फीस नहीं दी जाएगी। बस जो आप लोगों का फीस है, जो आपने फॉर्म भरते वक्त फीस दिया था, वही फीस आपकी रिफंड होगी। बाकी कोई भी फीस दोस्तों आपकी रिफंड नहीं होगी। बाकी मैंने आपको अपडेट कर दी है। एनएचएम से सत्रह हज़ार पदों पर वैकेंसी आ रही है, बहुत ही जल्द प्रस्ताव मांगा गया है और CHO की वैकेंसी कैंसिल होने वाली है। धन्यवाद।